सभी मित्रों को मेरा सादर प्रणाम। स्वागत है आपका हमारे चैनल Learning is Wisdom में। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ deficiency diseases, their importance and source to cure them. किसकी कमी से होने वाले रोग, उनके महत्व और उन्हें ठीक करने का स्रोत। आखिर वो क्या चीज़ है जिसकी कमी के कारण हमारे शरीर में बीमारियाँ होती हैं? अगर वो कमी हमारे बॉडी में ना हो तो उसका क्या महत्व है और उन्हें ठीक करने का क्या स्रोत है, क्या सोर्स है? तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उस कमी का, उस कमी का नाम। यहाँ एक क्वेश्चन मार्क है मित्रों कि ये कमी है क्या। तो आपने न्यूट्रिएंट्स के बारे में सुना होगा, पोषक तत्व। आखिर ये पोषक तत्व क्या है, कौन-कौन से हैं? अगर ये हमारे बॉडी में नहीं है तो इसे क्या चीज़ लेकर के हम ठीक कर सकते हैं, ठीक है, इस कमी को दूर कर सकते हैं। और जब कमी नहीं होगी तो उस बीमारियां को भी दूर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप इमेज में देख रहे हैं, कुछ हाथ के फ़ोटो दिए हैं, कुछ गले के दिए हैं। गले में आप देख रहे हो कुछ फुला हुआ पार्ट है, दांत का फ़ोटो देख रहे हैं, तो उससे आपको पता चल गया होगा कि हम लोग आज न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ेंगे, पोषक तत्वों के बारे में पढ़ेंगे कि आखिर ये पोषक तत्वों की कमी के कारण हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में कौन सी बीमारियां होती हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स को हिंदी में पोषक तत्व बोलते हैं, ठीक है। तो पोषक तत्व में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे विटामिन ए के बारे में। विटामिन ए सभी कोई जानते हैं कि विटामिन ए, विटामिन बी, ये सारे क्या हैं, न्यूट्रिएंट्स के नाम हैं। तो ये विटामिन ए का क्या इंपॉर्टेंस होता है हमारे शरीर में? इसका इंपॉर्टेंस होता है कि healthy eye and good skin. अगर हमारे बॉडी में विटामिन ए भरपूर मात्रा में हो तो हमारा जो आँख होता है वो स्वस्थ रहता है और हमारा जो स्किन होता है यानी गुड स्किन, हमारा स्किन अच्छा रहता है। अगर इसी विटामिन ए की कमी के कारण कुछ कमी हो जाए हमारे शरीर में तो कौन सी बीमारियां होंगी? तो उस बीमारी का नाम है नाइट ब्लाइंडनेस यानी रतौंधी। रतौंधी बीमारी सभी कोई जानते हैं, मोस्टली पर्सन में, अधिकांश लोगों में ये बीमारियां होती हैं। रात को उसे दिखता नहीं है। आखिर उसमें क्या चीज़ की कमी है, कौन सा पोषक तत्व का कमी है? विटामिन ए, ठीक है। तो इस पोषक तत्व को पूरा करने के लिए हमें क्या सोर्स लेना चाहिए, हमें क्या स्रोत लेना चाहिए, हमें खाने में क्या खाना चाहिए? जैसे कि कैरोट, गाजर, पालक, स्पिंच, फिश, मछली, मैंगो, आम, ये सारे चीज़ को अगर हम खाएंगे तो विटामिन ए की कमी क्या हो जाएगी, पूरी हो जाएगी। हमारे शरीर में विटामिन ए भरपूर मात्रा में मिलेगा और जिससे हमारी आंखें हेल्दी रहेंगी, स्वस्थ रहेंगी, हमारा स्किन अच्छा रहेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग विटामिन बी के बारे में।
जैसे विटामिन ए में हमने बताया नाइट ब्लाइंडनेस, तो आप इमेज में देख सक रहे होंगे, फोटो में देख सक रहे होंगे कि देखिए ये आँख का फोटो है, नीचे मैंने इमेज में दिखाया है कि ये आँख का फोटो है। तो ये ऐसे ही हो जाता है, हमारे आँख में ऐसे ही प्रॉब्लम हो जाते हैं, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस के कारण। अब है विटामिन बी। विटामिन बी भी क्या है, एक पोषक तत्व है, एक न्यूट्रिएंट्स है। तो इसका इम्पोर्टेंस क्या है, इसका महत्व क्या है, अगर ये हमारे शरीर में प्रेजेंट है तो इससे क्या इम्पोर्टेंस होगा हमें। नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ नर्व, हमारे शरीर में बहुत सारे नस हैं, ठीक है, नस है पैर में, हाथ में, इवन सारे बॉडी में, ठीक है। तो अगर विटामिन बी हमारे शरीर में पाया जाएगा तो हमारे शरीर के जो नर्व्स हैं, नसें हैं, वो अच्छे से फंक्शन करेंगे, अच्छे से काम करेंगे। अगर विटामिन बी की कमी हो जाए तो कौन सी बीमारियां होंगी फ्रेंड्स? बेरी बेरी नाम की बीमारियां होंगी। और बेरी बेरी नाम की बीमारियां कैसी दिखती है, आप फिगर में देख सक रहे होंगे नीचे साइड में कि हाथ में रेड रेड स्पॉट दिख रहे होंगे। ये बस हाथ का फोटो है, ये स्पॉट पैर में भी हो सकता है, गले में भी हो सकता है, स्टोमक में भी हो सकता है, इवन सारे शरीर में हो सकता है। ये ऐसे रेड रेड रेसेस, ये बेरी बेरी डिजीज़ का लक्षण है, सिम्टम है। तो ये कैसे सिम्टम है? ये विटामिन बी की कमी के कारण ऐसे सिम्टम्स दिखाई देते हैं शरीर में। तो इसका क्या सोर्स है, इसे हम ठीक कैसे कर सकते हैं? पीस, मटर, मिल्क, दूध, मीट, मांस, एग्स, अंडे, ये सारे चीज़ अगर आप खाते हैं तो आपके शरीर में विटामिन बी भरपूर मात्रा में बनेगा, जिससे बेरी बेरी नाम की बीमारियां से हम क्या कर सकते हैं, उसे दूर भगा सकते हैं। हमारे बीमार शरीर में ये बीमारियां नहीं होंगी अगर ये सारे चीज़ हमारे बॉडी में प्रेजेंट हो तो, ठीक है। आप विटामिन ए और विटामिन बी के बारे में जान गए, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग न्यूट्रिएंट्स के बारे में। नेक्स्ट है विटामिन सी। विटामिन सी भी क्या है, एक न्यूट्रिएंट्स का नाम है, एक पोषक तत्व का नाम है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि जब हम खाना खाते हैं, यानी न्यूट्रिशन लेते हैं, यानी पोषण, पोषण लेना, जब हम खाना खाते हैं तो हम अपने खाने में बैलेंस डाइट यूज़ करते हैं। हम खाने तो खाते हैं लेकिन अपने बैलेंस डाइट को नहीं लेते हैं। हमें बैलेंस डाइट में हर तरह के न्यूट्रिएंट्स वाले फूड को खाना चाहिए, जिससे क्या होगा, हमारे शरीर में जो भी बीमारियां हैं वो बीमारियां दूर होंगी। बट हम लोग ऐसा नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं, अपने पसंद और नापसंद में डिपेंड हो जाते हैं। हमें जो चीज़ पसंद होती है वो खाते हैं, जो चीज़ पसंद नहीं होती उसे छोड़ देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों, आपको खाना है बैलेंस डाइट, हर चीज़ लेना है थोड़ी थोड़ी मात्रा में, जिसमें हर तरह के न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं फूड में, वो सारे फूड को खानी है जिससे आपको पोषक तत्व मिल सके आपके शरीर में, जिससे जो भी बीमारियां हो वो दूर हो सके और आप हेल्दी रह सकें। जैसे विटामिन सी, विटामिन सी अगर आपके बॉडी में प्रेजेंट है तो इसका क्या इंपॉर्टेंस है?
Healthy gums and for healing wounds. आपके जो गम यानी कि जो मसूड़े होते हैं, दांतों के जो मसूड़े होते हैं वो स्वस्थ रहेंगे। और हीलिंग वुंड्स, अगर आपके बॉडी में कट जाते हैं, उंड हो जाते हैं, घाव हो जाते हैं, उससे क्या होना, ब्लीडिंग होने लगता है, ठीक है। तो ये हीलिंग वुंड्स होते हैं ना, तो इसको भी ये बचाते हैं विटामिन सी। और विटामिन सी की अगर कमी हो जाए हमारे बॉडी में तो कौन सी बीमारियां होंगी? स्कर्वी नाम की बीमारियां होंगी, जो दांतों में होती है, मसूड़ों में होती है, ठीक है। हमारे मसूड़े फूल जाएंगे, स्कर्वी बीमारी से दांत के मसूड़े फूल जाते हैं। आप फिगर में देख सक रहे होंगे कि दांतों के ऊपर वाला पार्ट वो गम्स कहलाता है, यानी मसूड़ा, वो देखिए आप रेड रेड हो गया है फूल करके, ठीक है। तो इससे क्या होने लगेगा, दांतों से ब्लड आने लगेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, दिक्कतें आएंगी। तो इससे बचने के लिए हमें क्या खाना चाहिए, कौन सा सोर्स लेना चाहिए, जैसे कि आंवला, लेमन, ऑरेंज, या यूँ कहें हम जितने खट्टे फल खाएंगे, खट्टे फल में विटामिन सी प्रेजेंट होते हैं भरपूर मात्रा में, हम ये सब खाएंगे तो विटामिन सी हमारे शरीर में बनेगा, ठीक है, और हमारे गम्स यानी हमारे मसूड़े हेल्दी रहेंगे। अब है विटामिन डी की बात। विटामिन डी तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, और बहुत सारे दोस्त को ये समझ में भी आ गया होगा ये फोटो देख कर के कि विटामिन डी की कमी के कारण कौन सी बीमारियां होती हैं। तो विटामिन डी जो होते हैं ना, उसका क्या इंपॉर्टेंस होता है, उनका महत्व क्या होता है, उसका महत्व होता है स्ट्रॉन्ग बोन्स एंड टीथ। हमारे जो हड्डी हैं, हमारे बोन वो स्ट्रॉन्ग रहेंगे और हमारे दांत वो भी मजबूत रहेंगे विटामिन डी अगर अगर हमारे बॉडी में है तो। विटामिन डी की कमी के कारण कौन सी बीमारियां होती है? रिकेट्स नाम की बीमारियां होती हैं। जी हाँ, ये मोस्टली यानी अधिकांश छोटे बच्चों में होता है रिकेट्स नाम की बीमारियां। आप फिगर में देख सक रहे होंगे, देखिए रिकेट्स बीमारियां में क्या दिखाया गया है कि बच्चे के जो पैर के बोन हैं वो थोड़े टेढ़े हैं, वो स्ट्रेट नहीं खड़े हैं। क्यों? उसके बोन जो है वो मजबूत नहीं है, स्ट्रांग नहीं है, उसमें विटामिन डी की कमी है। तो इसको कंप्लीट करने के लिए हमें क्या खाना चाहिए, क्या सोर्स लेना चाहिए? फिश, मिल्क, एग्स, सनलाइट, ये सारे चीज़ अगर हम लेते हैं तो विटामिन डी हमारे शरीर में भरपूर मात्रा में बनेगा। इवन सनलाइट, सूर्य का प्रकाश, ये भी हमें लेना चाहिए। सूर्य का प्रकाश लेने का मतलब ये नहीं है कि आप दोपहर में सनलाइट में घूमने फिरने चले जाओ तो आपको विटामिन डी मिलेगा, जी नहीं। मॉर्निंग के टाइम में जो जिस टाइम आप योग करते हो, जब आप एक्सरसाइज करते हो सुबह सुबह के टाइम में, जब वो सनलाइट निकलती है, वो सनलाइट फ़ायदेमंद होता है आपके बोन के लिए, ठीक है। तो ये सारे चीज़ लेने से क्या होता है, विटामिन डी हमारे शरीर में बनेंगे और हम रिकेट्स जैसी बीमारियां से बच सकते हैं।
नेक्स्ट न्यूट्रिएंट्स का नाम है विटामिन ई। अब ये विटामिन ई जो पोषक तत्व है उसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है? इसका महत्व है प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ मसल्स। ये अगर विटामिन ई हमारे शरीर में भरपूर मात्रा में होगा तो हमारे शरीर के जो मसल्स होते हैं यानी मांसपेशी, वो अच्छे से काम करते हैं, प्रॉपर फंक्शनिंग करते हैं, मांसपेशी अच्छा अपना काम करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर विटामिन ई की कमी हो जाए तो फ्रेंड्स कौन सी बीमारियां होंगी? इससे क्या होंगे? मस्कुलर क्रैम्प आएंगे, यानी मसल्स में खिंचाव आएंगे, मसल्स में पेन करेगा, दर्द होगा विटामिन ई की कमी के कारण। तो हम ऐसा क्या सोर्स लें जिससे विटामिन ई हमारे शरीर में भरपूर मात्रा में बने? ऑयल मस्टर्ड, यानी कि जो मस्टर्ड सरसों का तेल वो खाना चाहिए, ग्राउंड नट ऑयल वो खाना चाहिए, बादाम का तेल, उसके बाद शीशम ऑयल यानी कि तिल का तेल। ये तीनों चीज़ अगर आप खाने में यूज़ करते हैं, खाने का मतलब ये नहीं है कि आपको पीना है पानी की तरह, आप सब्जी का सब्जी में डाल करके इसका यूज़ कीजिए, ठीक है। कुछ आप फ्रूट्स खाते हैं या कुछ वेजिटेबल्स के सैलड खाते हैं, सैलड में इसमें डाल के आप खाइए, तो इससे क्या होगा, विटामिन ई भरपूर मात्रा में बनेगा और आप मस्कुलर क्रैम्प से बच सकते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख सक रहे होंगे कि एक इमेज में दिखाया गया है कि यहाँ पे मस्कुलर क्रैम्प हो रहे हैं, जिसके कारण मसल्स में खिंचाव हो रहे हैं, तो ये खिंचाव नहीं होगा। अब विटामिन के, विटामिन के भी क्या है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक न्यूट्रिएंट्स का नाम है, ठीक है। तो इसका क्या इंपॉर्टेंस होता है, क्या महत्व होता है? ब्लड क्लॉटिंग। ब्लड क्लॉटिंग का मतलब है कि अगर आपके बॉडी में विटामिन के प्रेजेंट है तो ब्लड का क्लॉटिंग प्रॉपर रहेगा, ठीक है। ब्लड थक्का जमेंगे ब्लड का, जैसे कि हम कहीं गिर जाते हैं या एक्सीडेंट हो जाता है तो बहुत ज़्यादा ब्लड हमारे बॉडी से निकलने लगता है, तो इस ब्लड को रोकने के लिए ये विटामिन के क्या करते हैं, ब्लड को क्लॉट कर देते हैं, उसे रोक देते हैं, थक्का बना देते हैं, ताकि ब्लड हमारे बॉडी से ज़्यादा ना निकले, ठीक है। तो वो कब होता है? एक्सेसिव ब्लीडिंग फ्रॉम वुंड्स, जब घाव वगैरह हो जाते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा ब्लड निकलने लगता है, ब्लीडिंग होने लगती है। तो अगर विटामिन के की कमी अगर बॉडी में आपका है तो ब्लीडिंग को आप नहीं रोक सकते हैं, ब्लड को नहीं रोक सकते हैं, ब्लड क्या होते जाएगा, ब्लीडिंग होते जाएगा ब्लड का। लेकिन विटामिन के आपकी बॉडी में ज़्यादा मात्रा में है तो ये क्या करेंगे, ब्लड को क्लॉट कर देंगे और रोक देंगे और ब्लीडिंग को भी रोक देंगे ताकि ब्लड उंड से ज़्यादा ना निकले। जैसे आप इमेज में देख रहे हैं कि एक हाथ दिया हुआ है, उसमें उंड है, अब देखिए कितना ब्लीडिंग हो रहा है, तो उस ब्लीडिंग को हम रोक सकते हैं विटामिन के के कारण। तो आखिर हमें क्या सोर्स लेना चाहिए, क्या खाना चाहिए? जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, जितने भी हरे साग वाले सब्जी हैं, लीफी पत्तेदार सब्जी, पत्तेदार हरे हरे, वो खाना चाहिए। लाइक स्पिनच यानी कि पालक, कोरिएंडर, धनिया, धनिया पत्ता का हम लोग चटनी खाते हैं ना, मतलब आप जितने भी हरे यानी कि लीफी पत्तेदार जो वेजिटेबल्स होते हैं उसे आप खाइए। इससे क्या होगा, विटामिन के की हमारे शरीर में विटामिन के भरपूर मात्रा में बनेगा और हम एक्सेसिव ब्लीडिंग फ्रॉम उनसे बच सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट है आयरन। आयरन को तो सभी कोई जानते हैं। आयरन, आयरन से क्या होता है, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक न्यूट्रिएंट्स का नाम है, यानी एक पोषक तत्व का नाम है। इससे हमारे बॉडी में क्या महत्व होता है अगर आयरन है तो? प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ हीमोग्लोबिन। अगर आपके बॉडी में आयरन है तो आपके ब्लड यानी ब्लड में क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन क्या है, एक रेड पिगमेंट का नाम है, ठीक है, जो जिसके कारण हमारा ब्लड का कलर रेड होता है और हमारा जो हीमोग्लोबिन है वो अच्छे से फंक्शन करेगा, हमारा ब्लड अच्छे से फंक्शन करेगा अगर हमारे बॉडी में आयरन है। अगर इसकी कमी हो जाए तो क्या होगा, इसकी कमी से एनीमिया नाम की बीमारी होती है। एनीमिया जिससे बॉडी में ब्लड की कमी हो जाती है, ठीक है। अगर ब्लड अच्छे से फंक्शन नहीं करेगा तो क्या होगा, बीमार शरीर में एनीमिया नाम की बीमारी हो जाएगी। जैसे आप इमेज में देख रहे हैं, वन साइड नॉर्मल है, दूसरे साइड एनीमिया है, तो आप देख रहे होंगे नॉर्मल साइड में कुछ भी स्क्रैच नहीं दिख रहे हैं, लेकिन एनीमिया साइड में देख रहे हैं हर जगह वाइटनेस ब्लैकनेस दिखाई दे रहा है। इससे क्या पता चल रहा है कि उसके बॉडी में ब्लड की कमी हो गई है। तो हम ब्लड की कमी को पूरा करने के लिए क्या कर सकते हैं, स्पिनच खा सकते हैं, पालक साग, सेब खा सकते हैं, दाल खा सकते हैं, प्रोटीन युक्त खाना, ठीक है। ये सब चीज़ खाने से क्या होगा, हमारे बॉडी में आयरन मिलेगा भरपूर मात्रा में, ठीक है। अब नेक्स्ट है आयोडीन। आयोडीन क्या है, ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स का नाम है, एक पोषक तत्व का नाम है। अगर ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट है तो इसका क्या महत्व है, नॉर्मल बॉडी एंड टीथ, हमारा बॉडी नॉर्मल रहेगा, ठीक है, और हमारे टीथ भी नॉर्मल रहेंगे। अगर इसकी कमी हो जाए हमारे बॉडी में तो कौन सी बीमारियां होंगी फ्रेंड्स, तो इससे बीमारियां होंगी ग्वाइटर नाम की बीमारियां, जिसे हम लोग हिंदी में घेगा कहते हैं। आप इमेज में देख सक रहे होंगे उस महिला के गले में कितना फूला हुआ है, यानी उसका जो ग्लैंड है, गले के पास थायराइड ग्लैंड होता है, वो ग्लैंड फूल जाता है, जिसके कारण ग्वाइटर नाम की बीमारियां होती हैं, यानी घेघा नाम की बीमारियां होती हैं। तो इसकी कमी को पूरा करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, फिश खा सकते हैं, आयोडाइज साल्ट खा सकते हैं, ठीक है। हम लोग आयोडीन युक्त नमक खाते हैं, आपने सुना होगा ना, आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए, जिससे घेघा नाम की बीमारी दूर होती है। और जो बच्चे मंद बुद्धि होते हैं, जिसका मानसिक विकास नहीं हो पाता है, उस बच्चे को भी आयोडाइज साल्ट खिलाना चाहिए ताकि उसका मानसिक विकास हो सके।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैंने जितने भी न्यूट्रिएंट्स के नाम बताए हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और नॉर्मली सबको ये चीज़ जानना चाहिए, क्योंकि आप बचपन में पढ़ते हैं लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो आप ये सारे चीज़ बेसिक चीज़ भूलते जाते हो। तो ऐसा नहीं करना है, बेसिक चीज़ लाइफ में हमेशा याद रखनी चाहिए। अगर आप बेसिक जानते हैं तो आप दूसरे को भी बता सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। ऐसे ही वीडियो को देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो में कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो। ठीक है, ऐसे ही आपका सपोर्ट बना रहा है हमारे चैनल को, आपका प्यार और स्नेह ऐसा ही बना रहे हैं फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही।